आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि bihar deled एडमिशन प्रक्रिया आपका जो है चल रहा है और थर्ड लिस्ट का जो एडमिशन प्रक्रिया समापन हो चुका है। साथ ही साथ हम जो है आपके फर्स्ट ईयर के syllabus के ऊपर बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि किसी भी कार्य को करने से पहले हमें जो है उसके बारे में जानकारी होनी बहुत जरूरी है। तो हमने जो है syllabus के ऊपर जो है बातचीत किया है, उसके बारे में बताया है। आपके पेपर F1, F2 के ऊपर हमने बता दिया है। अभी हम जो है पेपर आपके F3 के ऊपर फुल डिस्कशन करने वाले हैं कि आपको F3 paper में क्या-क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, वो सभी चीज जो है हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आपसे हम निवेदन करते हैं कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी लोगों को इतना पता होगा कि आपके टोटल फर्स्ट ईयर में कितने पेपर पढ़ने होते हैं, 12 पेपर आपको पढ़ने होते हैं, जिसमें आपका नंबर की हम बात करेंगे तो 1000 नंबर का आपका एग्जाम होता है। और अभी हम जो है फुल डिस्कशन करने वाले हैं आपके जो है पेपर आपके जो है F3 के ऊपर बातचीत करने वाले हैं। साथ ही साथ आप सभी लोगों से एक निवेदन करेंगे, जो बच्चे अगर नोट्स लेना चाहते हैं, paid notes plus page group में जुड़ना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर जो है आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगी पेड नोट्स के बारे में। समझ गए, नोट्स ले लीजिएगा, बहुत जरूरी है आप सभी लोगों के लिए। साथ ही साथ अभी मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो आपका पेपर F1 है इसके बारे में हमने बता दिया है आप सभी लोगों को, पेपर F1 के बारे में बता दिया है, F2 के बारे में हमने बता दिया है। अभी हम जो बातचीत करने वाले हैं पेपर आपका जो है F3 के ऊपर बातचीत करने वाले हैं, जिसमें हम लोग जो है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा की बात करेंगे। यह जो होता है पेपर आपका 100 नंबर का होता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल आपको बता दें कि ये जो आपका पेपर F3 है ना, इसमें हम सभी लोगों को जो है कितने यूनिट पढ़ने होते हैं, तो हम सभी लोगों को इसमें जो है 5 यूनिट पढ़ने होते हैं। और ये 100 नंबर का आपका एग्जाम होता है, 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होता है, जिसमें आपका जो है 70 नंबर क्या होता है कि आपका जो है बाहरी एग्जाम होता है, 70 नंबर बाहरी होता है। साथ ही साथ जो है आपका 30 नंबर इंटरनल होता है। यह आपका बाहरी परीक्षा होता है सेंटर पर, और यह आपका जो है कॉलेज देता है आपको 30 नंबर। यह आपका जो है 100 मार्क्स का होता है। क्लियर ये बातें यहां तक समझ में आ गया। अब हम जो इसके बारे में बात करेंगे कि क्या आखिर इसमें पढ़ना है, 5 यूनिट में क्या क्या पढ़ना है। यहाँ देख सकते हैं ये आपका जो है प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा देख सकते हैं, 100 नंबर का ये होता है पेपर आपका F3। अवधि काल जो इसका है वो 80 घंटा का यह पेपर है, यानी 80 घंटा में इसको पढ़ा देना है चाहेंगे तो। क्लियर है। यहाँ पर हम पहले यूनिट की बात करेंगे तो यहाँ पर पहला यूनिट में आपको पढ़ना है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा की समझ के बारे में आपको जानना है। ये प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा और देखभाल की समझ के बारे में जानने से पहले समझ लीजिएगा ईसीसीई के बारे में आपको जानना है। यानी इस पेपर में आपको जो है बच्चों से रिलेटेड, बच्चों के देखभाल और बच्चों की शिक्षा के बारे में आपको बेसिकली इस पेपर में पढ़ना है। वहीं पर यहाँ पर बोल रहा है कि early childhood care and education के बारे में आपको पढ़ना है कि हम बच्चे जब जन्म लेते हैं तो उसकी हम शुरुआती देखभाल कैसे करते हैं और प्रारंभिक शिक्षा जो है कैसे देना शुरू करते हैं। तो पहला यूनिट में हमें जो है चार पॉइंट के बारे में हमें पढ़ना है। पहला पॉइंट हमें जानना है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा की प्रमुख अवधारणाएं क्या है, यानी concept of early childhood care and education, यानी प्रारंभिक बच्चों की जो देखभाल है, जो सुरक्षा है, जो उनकी एजुकेशन है, उसकी जो आपके कंसेप्ट है वो क्या है, उसके बारे में जानना है। दूसरा, ईसीसी का अवधारणा और उद्देश्य के बारे में जानना है, यानी early childhood care and education का जो उद्देश्य है, जो इंपॉर्टेंस है, जो रोल है in any any student in any student life, उसके बारे में हमको जानना है। अगला है प्रारंभिक वर्षों के दौरान गुणवत्तापूर्ण प्रारंभिक शिक्षा देखभाल का बच्चों के विकास एवं जीवन पर प्रभाव क्या पड़ता है, यानी प्रारंभिक वर्षों में जो बच्चों का गुणवत्तापूर्ण प्रारंभिक देखभाल और शिक्षा दिया जाता है उसका बच्चों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। हम सभी लोग जानते हैं कि अगर बच्चों को हम बेहतर तरीके से एजुकेशन देते हैं, बेहतर तरीके से अगर उनकी हम देखभाल करते हैं तो बच्चों का भविष्य जो होगा बेहतर होगा, नहीं तो उनका भविष्य जो है प्रभावित हो जाएगा। अगला यहाँ पर आपका फोर्थ नंबर पॉइंट है, बिंदु है, बच्चे कैसे सीखते हैं। बाल विकास की अवधारणाएं तीन से लेकर छह वर्ष, जीरो से लेकर तीन वर्ष, छह से लेकर आपका आठ वर्ष, और उप अवस्था एवं सीखना, बच्चे कैसे सीखते हैं, बच्चे जो होते हैं अनुकरण करके, नकल करके सीखते हैं। साथ ही साथ आप सभी लोगों को हम बताना चाहेंगे कि जो आपका ये अवस्थाएं दिए गए हैं, विकास की अवस्थाएं जो होती है बेसिकली आपका बहुत सारा होता है, लेकिन मुख्य तौर पर हम चार पढ़ते हैं, शैशव अवस्था, बाल्य अवस्था, उत्तर बाल्य अवस्था और आपका किशोरावस्था। जब आपके syllabus आएंगे उसमें हम आपको पढ़ाएंगे। तो ये पहला आपको यूनिट में इतना चीजें आपको पढ़ना है। दूसरा यूनिट जो है आपका, इसमें आपको पढ़ना है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा ईसीसी के पाठ्यचर्या की समझ, यानी कि जब हम बच्चों को जो है देखभाल कर लेंगे, प्रारंभिक शिक्षा देना शुरू करेंगे, तो हमें जो है उन बच्चों के लिए syllabus कैसा होना चाहिए, उन बच्चों का कैरिकुलम कैसा होना चाहिए, हमें जो है इन बच्चों के लिए syllabus कैसा विकसित करना चाहिए, कैरिकुलम कैसा देना चाहिए, ताकि बालक जो है बेहतर तरीके से एजुकेशन को समझ सके। पहला बिंदु, दूसरा बिंदु, तीसरा बिंदु, चौथा बिंदु, इसमें आपको चार बिंदु के बारे में समझना है और जानना है। पहला बिंदु यहाँ पर है, एक संतुलित तथा संदर्भयुक्त ईसीसी पाठ्यचर्या की समझ होनी चाहिए, यानी कि ऐसे बच्चों के लिए जो early childhood care and education है, इन बच्चों के लिए हमें जो है एक तरह का संतुलित और जो है मतलब आनंद पूर्वक और जो उनकी रुचिमय हो, संदर्भ युक्त हो, संतुलित हो और संदर्भ युक्त हो, यानी बहुत जरूरी हो और ऑल मेंटेन कर रहा हो, वैसा हमें जो है पाठ्यचर्या की जरूरत होनी चाहिए ताकि बालक का जो है सभी पक्षों का विकास हो सके। दूसरा बिंदु में है ईसीसी पाठ्यचर्या के लघु एवं दीर्घकालीन उद्देश्य का नियोजन, यानी कि जो हमारा ईसीसी पाठ्यचर्या होना चाहिए उसका लघु एवं दीर्घ जो है उद्देश्य क्या होना चाहिए, इसके ऊपर बात यहाँ पर किया गया है, यानी उसका उद्देश्य क्या होना चाहिए। अगर हम पाठ्यचर्या को बनाते हैं या syllabus बना हुआ है तो इसका उद्देश्य क्या है कि एक टीचर को जो है बच्चों के सभी टर्म एंड कंडीशन, बच्चे हुए या बच्चे नहीं भी हो तो वो जान ले, ताकि जब बच्चों के पास जाए तो उन्हें डरे नहीं, वो सारी चीजों को हैंडल कर सके। इसलिए जो ये syllabus आपको बताया जा रहा है, समझ गए। उसी तरह जो है बच्चों का syllabus भी ऐसा होना चाहिए। क्लियर है। अगला देखिएगा, गतिविधि के आयोजन के लिए विभिन्न विधियां का प्रयोग करें, प्रतिक्रियाओं का चयन करें, विषय वस्तु आधारित जो है प्रोजेक्ट विधि आदि करवाए। यानी बच्चों को जो है हमें छोटे बच्चों को स्टडी करवाना है छोटे एज में, तो हमें जो है उस चीज से रिलेटेड उनका गतिविधि कराए, परियोजना कराए, प्रोजेक्ट कराए, ताकि बच्चे जो है रुचिपूर्वक आनंदमय से जो है कर सके। साथ ही साथ जो है कक्षा में विकास अनुकूल का माहौल रखे, बाल केंद्रित रखे और समावेशी वातावरण का निर्माण करे। यानी कहने का मतलब है कि विकास अनुकूल होनी चाहिए, बाल केंद्रित होनी चाहिए और समावेशी वातावरण होना चाहिए। ये कहने का मतलब होता है कि ऐसा कक्षा कक्ष में आप जाइए जहां पर विकास की भावना हो, साथ ही साथ बाल केंद्रित हो, बालक का मन हो तो पढ़ाइए, नहीं मन हो तो मत पढ़ाइए, जबरदस्ती नहीं पढ़ाना है, समझ गए। साथ ही साथ जो है समावेशी वातावरण होनी चाहिए, यानी सभी बच्चों को एक समान शिक्षा देनी चाहिए, कोई भी भेदभाव नहीं होनी चाहिए। इसमें आपको पढ़ना है। ये आपका दो यूनिट हो गया। आगे बढ़ते हैं तो हम तीसरे यूनिट की बात करेंगे। तो तीसरा यूनिट में आपको जो पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा एवं विद्यालय की तैयारी। हम सभी लोग जानते हैं कि जब बालक जो होते हैं सर्वप्रथम जन्म लेते हैं तो अपने घर रहते हैं और घर से वो शिक्षा लेकर जो है प्रारंभिक विद्यालय में जाना शुरू करते हैं। तो जब बालक जो है विद्यालय में जाने के लिए तैयार हो जाएगा तो उस समय क्या क्या चुनौतियां आएगी, क्या क्या महत्वपूर्ण टर्म एंड कंडीशन आएंगे, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, चार बिंदु के बारे में आपको पढ़ना है इस यूनिट में। आपको थर्ड थर्ड यूनिट में आपको चार बिंदु के बारे में पढ़ना है। पहला बिंदु देखिएगा, प्रारंभिक विद्यालयों में प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा का विस्तार अर्थ और आधार क्या होगा। जब बच्चे जो है घर से निकलकर विद्यालय जाएंगे तो जो आपका ईयरली चाइल्डहुड केयर का अर्थ क्या होगा और उसका आधार क्या होगा, इसके बारे में जानना है। साथ ही साथ प्रारंभिक वर्षों में प्रतिक्रियाओं में बाल केंद्रित का अर्थ क्या होता है। हम सभी लोग जानते हैं कि बच्चे जो है शुरू में पढ़ना नहीं चाहते हैं, तो हम बच्चों के अनुरूप ही पढ़ाएंगे, इसके बाल केंद्रित का अर्थ वही सब होता है, समझ गए। अगला देखिएगा, प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा में खेल एवं गतिविधि का आयोजन का महत्व क्या है। हम सभी लोग जानते हैं कि बच्चे जो होते हैं खेलना और गतिविधि करना बहुत पसंद करते हैं। घर में सारे सामान छीड़ देंगे, घर में पूरा दिन खेलते रहेंगे। तो हम बच्चों को भी जो है उसी खेल के माध्यम से, उसी गतिविधि के माध्यम से एजुकेशन देंगे ताकि बालक जो है अग्रसर हो सके, साथ ही साथ जो है वो इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सके अपने भावी भविष्य में, समझ गए। विद्यालय आने से पहले जो है बच्चों का भाषा और गणितीय विकास का कौशल, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो भी बच्चे विद्यालय आते हैं ना, उनसे पहले जो है उनका भाषा और गणितीय विकास जो है हो जाता है। बच्चों का जो है, बच्चों के पास जो है मातृभाषा होता है और हमें भी जो है मातृभाषा में ही बच्चों को पढ़ाना चाहिए। साथ ही साथ जो है बालक के पास जो है गणित की क्षमता होती है, उन्हें पता होता है कितना दूध पीना है, कितना खाना खाना है, कितना चॉकलेट लेना है, कितना पैसा मांगना है। तो उनके पास पहले से ही जो है गणितीय अवधारणा होती है, थोड़ी मोड़ी होती है, समझ गए। अब हम इकाई चार की बात करेंगे, जहां पर हम बच्चों की प्रगति के आकलन के बारे में जानेंगे। इस यूनिट में हम बेसिकली जो है बच्चों का विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसके बारे में पता लगाएंगे, उसका आकलन करेंगे, उसका इवेल्युएशन करेंगे, उसका मूल्यांकन करेंगे, पता करेंगे क्या कमी रह गई, कहां सुधार करें, ये सभी चीजें जो है इस यूनिट में हम पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, इसमें हम छह यूनिट छह पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे। कितने पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे? छह पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे। पहला यहाँ पर आपका पॉइंट है प्रारंभिक वर्षों में विकास के विभिन्न आयाम एवं अधिगम क्या है, यानी प्रारंभिक स्टेज में जो है विकास के विभिन्न आयाम क्या है उसके बारे में जानेंगे, समझ गए। अगला दूसरा है बच्चों के प्रगति के विभिन्न संकेतक और मानक जानेंगे। बच्चे जो है सीख रहे हैं तो उनके पास जो है बहुत सारे संकेत और बहुत सारे मानक होंगे, उसके बारे में हम समझेंगे कि कौन कौन से मानक है, कौन कौन से संकेत जो है हमें मिल रहा है। साथ ही साथ बच्चों के प्रगति का अवलोकन और आकलन करेंगे, यानी बच्चे जो है कैसे सीख रहे हैं, कितना सीख रहे हैं, इसके बारे में हम जानकारी इकट्ठा करेंगे। अगला है प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा में बच्चों के प्रगति से संबंधित अभिलेखों का संसाधन करेंगे, यानी बच्चों के जो आकलन है, जो मूल्यांकन हम करेंगे, उसका अभिलेख लिखेंगे, फोटोफोलिया, चेक लिस्ट इत्यादि बनाएंगे ताकि पता कर सकेंगे कि बच्चे का विकास जो है कितना दर से हो रहा है, कहाँ कमी रह रही है, कहाँ पर सुधार करने की जरूरत है, ये सभी चीजें जो है हम समझेंगे और जानेंगे। अगला है, बच्चों के प्रगति में घर एवं विद्यालय की भूमिकाओं का अंतर संबंध करेंगे, यानी बच्चों के प्रगति हो रहा है उसमें घर और विद्यालय की भूमिका क्या है इसके बारे में जानेंगे। बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे समझाएंगे। और विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के प्रारंभिक शिक्षा के देखभाल और शिक्षा कैसी होगी, ये विशेष आवश्यकता वाले बच्चे जो दिव्यांग होते हैं, जो बहरापन होते हैं, जो सुनने में दिक्कत होती है, चलने में दिक्कत होती है, वैसे बच्चों के लिए हम early childhood care and education का जो कैसे रखेंगे ताकि बच्चे जो है बेहतर तरीके से समझ सके और बेहतर तरीके से जो है कार्य को कर सके। ये जो है आपका यूनिट फोर है। अब हम जो है इसके यूनिट पांच की बात करेंगे। अब यहाँ देखिएगा तो ये हमारा जो है यूनिट पांच है और जिसमें हम जानेंगे कि बिहार के बिहार में प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा क्या है। यानी हम सभी लोगों को पता है कि हम लोग बिहार में डीएलएड कर रहे हैं, तो हम अपने राज्य के बारे में जानेंगे कि हमारा जो बिहार है या हमारा बिहार का जो है जो early childhood care and education है, बच्चों का जो शिक्षा है, देखभाल है, वो सरकार बहुत सारी सुविधाएं देती है, विद्यालय है, स्वास्थ्य केंद्र है, लेकिन क्या वो कितनी हकीकत तक है इसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। तो इसमें हम चार बिंदु के बारे में पढ़ेंगे बेसिकली। पहला बिंदु है बिहार में प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल शिक्षा की वर्तमान स्थिति। At the present time the situation of early childhood care and education what, यानी कि अभी द सिचुएशन है वो क्या है early childhood and care and education, बच्चों के प्रारंभिक देखभाल, शिक्षा और स्वास्थ्य और इसके बारे में हम सभी लोग जानते हैं कि बच्चा जन्म लेता है ना तो हमें सरकार के द्वारा कुछ पैसा मिलता है उसको पौष्टिक भोजन देने के लिए, फिर बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है तो उसको स्कूल जाने के लिए सरकारी स्कूल में जाता है, फ्री एजुकेशन, क्लियर है ना। दूसरा, राज्य में प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा आठ वर्ष तक विस्तार देने की बात क्या है। हम सभी लोग जानते हैं कि आरटीई आपका एक एक्ट आया था जिसमें कहा गया था कि हर राज्य के बच्चों के लिए जो है आठ वर्ष तक के अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा देने की बात कही गई थी। साथ ही साथ राज्य में प्रारंभिक बाल्यावस्था में चुनौतियां और नवाचार क्या है। हम सभी लोग जानते हैं कि जब भी हम कोई चीज बदलाव करते हैं, जब भी हम कोई चीज बदलाव करेंगे वहां पर हमें चुनौती देखने को मिलेगा और बहुत सारा नवाचार मिलेगा। तो हम समझेंगे कि early childhood care and education में जो हम बदलाव करेंगे बिहार के स्टेज पर, तो वहां पर क्या चुनौती रहेगा, क्या नवाचार देखने को मिलेगा, उसके बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। अगला है राज्य में विद्यालय की तैयारी में संस्थानों और अकादमियों की अपेक्षा क्या होती है, इसके बारे में हम इस यूनिट में जानेंगे। तो बेसिकली आप समझ गए होंगे कि जो ये आपका पेपर एफ थ्री था, बेसिकली जो है आप समझ गए होंगे पेपर आपका जो एफ थ्री है इसमें आपको टोटल जो है सौ नंबर का है, टोटल आपका जो है सौ नंबर का है और इसमें आपको पांच यूनिट जो है आपको पढ़ने हैं। और आशा करते हैं कि आप जो है मेरी बात समझ गए होंगे। सारे हमने syllabus को जो है आपको तोड़ तोड़ के बताया है कितना पढ़ना है ताकि आपको समझ में आ जाए, दिक्कत नहीं हो, समझ गए। साथ ही साथ अंत में कहेंगे जो बच्चे अगर नोट्स नहीं लिए हैं तो नोट्स लेने के लिए जो है दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर ले ताकि आपको बेहतर एजुकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आशा करते हैं कि आप मेरी बात समझ गए होंगे। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद। आप सभी लोग हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ाई करते रहे। टेक केयर, धन्यवाद। ओके जी।